चलिए अब उस हत्याकांड की बात करते हैं जिसने कई लोगों को बिल्कुल झंझोड़ के रख दिया है। नासिर और जुनैद की हत्या के मुख्य आरोपी अभी भी फरार हैं। आरोप है कि इन दोनों को Rajasthan police ने अरेस्ट कर लिया है, उठा लिया है और खुद को गौरक्षक बताने वाले जो लोग हैं उनके द्वारा इनको जो राजस्थान से इन दोनों को उठाकर जो गौरक्षक थे वो ले गए थे और उसके बाद इनकी हत्या कर दी गई। इन दोनों के शव बीते हफ्ते हरियाणा में एक कार में जले हुए मिले थे। सूत्रों के मुताबिक इन्हें पहले हरियाणा के फिरोजपुर झिरका के एक पुलिस स्टेशन ले जाया गया, तब वो जीवित थे। हालांकि उनकी बुरी तरह से पिटाई हो रखी थी। हरियाणा पुलिस का कहना है कि उन्हें उन पुलिसकर्मियों को लेकर उन्होंने जांच भी शुरू कर दी है कि अगर उनके सामने उनको लाया गया और क्यों उन्होंने इन लोगों की जान नहीं बचाई या इनको अस्पताल नहीं पहुंचाया। Rajasthan police के ने एक आरोपी को गिरफ्तार किया है, जबकि चार आरोपी अभी भी फरार हैं। इनमें से खुद को गौरक्षक बताने वाला मोनू मानेसर भी है, जिसको अभी तक गिरफ्तार नहीं किया गया है।
संघर्ष करो, हम तुम्हारे साथ हैं।